चौसठ योगिनी तंत्र, योगिनी मंत्रा, चौसठ योगिनी तंत्र मंत्र साधना। तंत्र में सदा से योगिनियों का अत्यंत महत्व रहा है। डॉट तंत्र अनुसार योगिनी आद्य शक्ति के सबसे निकट होती है। डॉट माँ योगिनियों को आदेश देती है और यही योगिनी शक्ति साधकों के कार्य सिद्ध करती है। डॉट मात्र लोक में यही योगिनियां हैं जो माँ की नित्य सेवा करती हैं। योगिनी साधना से कई प्रकार की सिद्धियां साधक को प्राप्त होती है। डॉट प्राचीन काल में जब तंत्र अपने चरम पर था तब योगिनी साधना अधिक की जाती थी। साधना के लाभ। किसी भी प्रकार का मनोकामना पूर्ण करने हेतु इससे तीक्ष्ण साधना दूसरा कोई नहीं हो सकता है। यह विधान कलियुग में शीघ्र फलप्रद है। जिनका विवाह ना हो रहा हो, जिनको नौकरी नहीं मिल रहा हो, जिनको व्यापार में उन्नति नहीं मिल रहा हो, जिनका आर्थिक जीवन खराब हो, जिनको प्रेम में असफलता मिल रहा हो, जिनको साधना में बार बार असफलता मिल रहा हो, जिनको परीक्षा में असफलता मिल रहा हो, जिनका स्मरण शक्ति कमजोर हो, जिनका स्वास्थ्य खराब हो, जिनके घर में कुछ किया कराया हो, जिनके वास्तु में दोष हो, जिनके पितृ अप्रसन्न हो, जिनको कालसर्प दोष के कारण जीवन में असफलता मिल रहा हो, तो ये से व्यक्तियों के लिए यह दुर्लभ साधना करना अत्यंत जरूरी है। इससे सभी प्रकार के लाभ प्राप्त किए जा सकते हैं। योगिनियों से कोई भी कार्य शीघ्र संपन्न करवाया जा सकता है। इस साधना को महाशिवरात्रि के पर्व पर करने से सभी साधनाओं में सफलता प्राप्त किया जा सकता है। किसी भी शाबर मंत्र जाप से पहले यह विधान अवश्य करे तो मंत्र सिद्धि का अवसर द्विगुणित होता है। चौसठ योगिनियों में प्रमुख है ये आठ योगिनियां। एक सुरसुंदरी योगिनी मंत्र साधना, दो मनोहरा योगिनी साधना, तीन कनकवती योगिनी साधना, चार कामेश्वरी योगिनी साधना, पांच रति सुंदरी योगिनी साधना, छह पद्मिनी योगिनी साधना, सात नटिनी योगिनी साधना और आठ मधुमती योगिनी साधना। आठ योगिनी तंत्र साधना। साधना विधि विधान। इस साधना को सोमवार रात्रि में या अमावस्या पूर्णिमा के रात्रि में संपन्न करे। साधना के शुरुआत में गणेश मंत्र और गुरु मंत्र का जाप भी कर ले। अगर आपके कोई गुरु ना हो तो हमारे ब्लॉग पर गुरु मंत्र हेतु आर्टिकल दिया हुआ है, उसे पढ़िए। अब किसी पात्र में शिवलिंग रखे और शिवलिंग का सामान्य पूजन करे, जल भी चढ़ाए। एक सफेद रंग का पुष्प अपना मनोकामना बोलते हुए शिवलिंग पर अर्पित करे। चौसठ योगिनी मंत्र को एक एक बार पढ़ना जरूरी है, परंतु आप में पात्रता हो तो एक, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, एक सौ आठ की संख्या में आप ज्यादा मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं।
यह तांत्रोक्त बीज मंत्रों से युक्त योगिनी मंत्र है, जिसकी अधिष्ठात्री देवी ललितांबा है, जो साधक का कोई भी इच्छा पूर्ण कर सकती है। योगिनी मंत्र जाप से पूर्व और अंत में नमः शिवाय का जाप भी करना जरूरी है। आगे योगिनी मंत्रों को बोलते हुए किसी भी प्रकार के शिवलिंग पर अष्टगंध युक्त चावल चढ़ाए। चौसठ योगिनी साधना एवं सिद्धि मंत्र। चौसठ योगिनियों की साधना सोमवार या अमावस्या या पूर्णिमा की रात्रि से आरंभ की जाती है। साधना आरंभ करने से पहले मंत्र सिद्ध माला व यंत्र गुटका लेकर साधना शुरू करें। स्नान ध्यान आदि से निवृत्त होकर अपने पितृगण, इष्टदेव तथा गुरु का आशीर्वाद लें। इसके बाद गणेश मंत्र दो माला, ओम गं गणपत्ये नमः तथा गुरु मंत्र दो माला, ओम हरि गुरुवे नमः। शिव मंत्र पांच माला, ॐ नमः शिवाय का जप किया जाता है ताकि साधना में किसी भी प्रकार का विघ्न न आए। इसके बाद भगवान शिव की पूजा करते हुए शिवलिंग पर जल तथा अष्टगंध युक्त चावल अर्पित करें। इसके बाद आपकी पूजा आरंभ होती है। अंत में जिस योगिनी को आपको सिद्ध करना है उसके मंत्र की कम से कम एक माला अथवा ग्यारह माला का जाप करें। जिन नामों का अस्तित्व मिलता है वे इस प्रकार हैं। एक बहुरूपा, दो तारा, तीन नर्मदा, चार यमुना, पांच शांति, छः वारुणी, सात क्षेमकरी, आठ ऐन्द्री, नौ वाराही, दस रणवीरा, ग्यारह वानरमुखी, बारह वैष्णवी, तेरह कालरात्रि, चौदह वैद्यरूपा, पंद्रह चर्चिका, सोलह बेताली, सत्रह छिन्मास्तिका, अठारह वृषभान्ना, उन्नीस ज्वाला कामिनी, बीस घटवारा, इक्कीस करकाली, बाईस सरस्वती, तेईस विरूपा, चौबीस कौबेरी, पच्चीस भालुका, छब्बीस नारसिंही, सत्ताईस बिराजा, अट्ठाईस विकटानन, उनतीस महालक्ष्मी, तीस कौमारी, इकतीस महामाया, बत्तीस रति, तैंतीस करकरी, चौंतीस सर्पश्या, पैंतीस यक्षिणी, छत्तीस विनायकी, सैंतीस विंध्यावालिनी, अड़तीस वीरकुमारी उनतालीस, माहेश्वरी चालीस, अंबिका इकतालीस, कामायनी बयालीस, घटाबारी तैंतालीस, स्तुति चवालीस, काली पैंतालीस, उमा छियालीस, नारायणी सैंतालीस, समुद्रा अड़तालीस, ब्राह्मी उनचास, ज्वालामुखी पचास, आग्नेयी इक्यावन, अदिति बावन, चंद्रकांति तिरपन, वायुबेगा चौवन, चामुंडा पचपन, मूर्ति छप्पन, गंगा सत्तावन, धूमावती अट्ठावन, गांधारी उनसठ, सर्वमंगला साठ, अजिता इकसठ, सूर्यपुत्री बासठ, वायुवीणा तिरसठ, अघोरा चौंसठ, भद्रकाली। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। धन्यवाद।